Friends, welcome to the UPSC PCS forum. हम पढ़ेंगे आज एक नए चैप्टर को जिसका नाम है नेचुरल Resource of India। इसके पहले मैं आपको बोलूँगी प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें वीडियो कैसा लगा आपको। साथ ही साथ आप हमारे Telegram channel UPSC PCS forum को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स होते हैं वो शेयर किए जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से। और पहले नंबर क्वेश्चन है हमारा match the following list correctly and choose the correct code. तो यहाँ पे मैच ऑफ द फॉलोइंग दिया हुआ है, हमें करेक्ट कोड चूज करना है। लिस्ट 1 और लिस्ट 2 दिया हुआ है। लिस्ट 1 में दिया हुआ है natural resources and list 2 में दिया हुआ है बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, कि किस क्लासिफिकेशन के ऊपर उनको बेस्ड किया गया है। तो पहला है biotic and abiotic resources, potential and developed resources, individual and community owned resources, renewable and non renewable resources. And basis दिया हुआ है on the basis of origin, basis of ownership, on the basis of status of development and on the basis of exhaustibility. तो अगर हम मैच करें तो बायोटिक एंड एबायोटिक रिसोर्सेज कैसे हमें पता चलता है? On the basis of origin. Obviously कैसे वो बायोटिक है या एबायोटिक है ये हमें कैसे पता चलता है? उनकी ओरिजिन से डिफाइन होता है, लिविंग है और नॉन लिविंग है। पोटेंशियल एंड डेवलप्ड रिसोर्सेज कैसे पता चलता है? तो on the basis of their development, status of their development अगर हमें पता रहेगा तो उसके रिगार्डिंग हम पता कर पाएँगे कि ये पोटेंशियल रिसोर्सेज है और डेवलप्ड रिसोर्सेज है। Individual and community own resources on the basis of ownership. ये ऑन किसके द्वारा किया जा रहा है? ऑनरशिप हमें बताता है कि ये या तो कम्युनिटी के द्वारा ओन किया जा रहा है या तो इंडिविजुअल के द्वारा ओन किया जा रहा है। तो इसके आधार पे हम रिसोर्सेज को डिवाइड करते हैं। And the fourth is renewable and non renewable resources on the basis of exhaustibility, कि वो रेन्यूएबल रिसोर्सेज है कि नॉन रेन्यूएबल रिसोर्सेज है, उनका एग्जॉस्टिबिलिटी कैसी है, इसके आधार पर हम उनको डिवाइड करते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। एक बार इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन है biotic and abiotic resources are classified on the basis of origin. जैसे कि बायोटिक में आपका आ जाएगा एनिमल्स, बर्ड्स, प्लांट्स ईटीसी, और abiotic water, air, soil, sunlight. ठीक है, पोटेंशियल एंड डेवलप्ड रिसोर्सेज को उनके डेवलपमेंट के रिगार्डिंग क्लासीफाई किया जाता है। जैसे कि potential resources are resources which are found in a region but have not been utilized. मतलब पोटेंशियल का मतलब क्या होता है कि जैसे हम बोलते हैं ना कि किसी बच्चे में भी पोटेंशियल तो है करने का, अगर वो यूटिलाइज करे प्रॉपरली तो वो बहुत अच्छा करेगा, मतलब उसके अंदर वो क्षमता है, कैपेबिलिटी है। वैसे ही रिसोर्सेज होते हैं कि रिसोर्सेज तो उस रीजन में पाए जाते हैं लेकिन अभी तक उनको यूटिलाइज नहीं किया गया है। That is potential. And the developed resources are those resources which are surveyed and their quality and quantity have been determined there for utilization. तो डेवलप्ड रिसोर्सेज क्या है कि वैसे रिसोर्सेज है जिनको सर्वे किया गया है और उनकी क्वालिटी को और डिटरमाइन किया गया है उनके यूटिलाइजेशन को। ठीक है, इंडिविजुअल रिसोर्सेज किसको बोलते हैं? जो इंडिविजुअल के द्वारा ओन किया जाता है। कम्युनिटी रिसोर्सेज किसको कहते हैं? जो कम्युनिटी के द्वारा रिसोर्स ओन किया जाता है।
ठीक है, कम्युनिटी मतलब कि किस किसी कम्युनिटी के सारे मेंबर्स को। Renewable and non renewable resources को। तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होता है कि वैसा रिसोर्सेज जिसको रिन्यू किया जा सकता है, जिसको रिप्रोड्यूस, रिन्यू मतलब रिप्रोड्यूस किया जाता है फिजिकल, केमिकल और मैकेनिकल प्रोसेसेस के द्वारा। नॉन रिन्यूएबल क्या हो गया, नॉन जिसको हम रिन्यू नहीं कर सकते हैं और ये over the long period time में ये खत्म हो जाएगा। तो नॉन रिन्यूएबल में आपको कौन सा आ जाएगा, आपका कोल आ जाएगा, जितने फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि आपका पेट्रोलियम हो गया, ये सब नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है कि अगर हम इसको एक बार यूज़ करके ख़त्म कर दिए तो ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Second number question is which of the following statement is are correct with reference to various land use categories in India. तो लैंड यूज कैटेगरी के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ये हमें बताना है। Expansion of secondary and tertiary activities would lead to increase in the land put to non-agriculture uses. Areas under permanent pasture and grazing lands are owned by the central government. Any land which is left fallow for more than 1 year is known as cultural, culturable wasteland. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट अगर हम देखें तो पहला ही स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। अगर आपने एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आपको कहीं ना कहीं आप आइडिया लगा सकते हैं। हम बार बार ऐसा बोलते हैं कि डिफॉरेस्टेशन होता है, एग्रीकल्चर को प्रमोट करने के लिए हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं और इंडस्ट्रीज़ को डेवलप करने, अर्बनाइजेशन को प्रमोट करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, डिफॉरेस्ट कर रहे हैं और एक्सपेंड कर रहे हैं हम लैंड्स को नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए। जैसे अर्बनाइजेशन हो गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, ये सब क्या करते हैं, ये जो हमारी लैंड होती है उसको नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए प्रमोट करते हैं। ठीक है, और ख़ास करके आपको अर्बन रीजन में देखने को मिलता है। तो पहले बिल्कुल सही है कि एक्सपेंशन अर्बन रीजन में अगर ज़्यादातर एक्सपेंशन किसका, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर का, और सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर का लैंड तो लिमिटेड होता है ना, अगर लिमिटेड हो रहा है और कोई एक सेक्टर, अ, प्रमोट हो रहा है, कोई एक सेक्टर एक्सपेंड कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो लैंड, लैंड कहीं ना कहीं जो एग्रीकल्चर से एग्रीकल्चर के लिए था वो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के लिए शिफ्ट हो रहा है। ठीक है, तो ये तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पे expansion of secondary and tertiary activities would lead to increase in land put to non agricultural activities. ठीक है, areas under permanent pasture and grazing lands are owned by the central government. नहीं, बिल्कुल गलत बात है कि जो, जो भी एरिया जो परमानेंट पास्चर में है, ग्रेजिंग लैंड्स है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ओन किया जाते हैं, ये हमारा रॉन्ग है। थर्ड स्टेटमेंट हम देखें कि any land which is left fallow for more than 1 year is known as culturable, culturable wasteland. नहीं, ये गलत है कि कोई भी लैंड जिसको, अ, लेफ्ट कर दिया जाए 5 साल के लिए, लेफ्ट फॉलो कर दिया जाए 5 ईयर्स के लिए, उसको हम बोलते हैं कल्चरेबल वेस्टलैंड, कल्चरेबल वेस्टलैंड। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सिर्फ वहाँ पे 1 करेक्ट हो जाएगा कि land under rural and urban settlement and for infrastructure, जैसे कि रोड हो गया, कैनाल्स हो गया, इंडस्ट्रीज हो गया, अर्बनाइजेशन में आपका सारा रोड और इन फैक्ट्री ये सब आ जाएंगे।
और इनको जैसे ही ये एक्सपेंड करेंगे तो जो भी लैंड है हमारा जो एग्रीकल्चर के लिए हम यूज़ कर सकते हैं हम वो नॉन नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए आ जाते हैं। नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ कौन सी होती है? जो सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ होती है वो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ मेनली होती है। Thus, it can be concluded that the expansion in the secondary or tertiary activities would lead to increase in land put to the non-agricultural uses. And the permanent pasture or grazing lands are owned by the village panchayat, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट। ये ध्यान में रखना है कि जो भी पास्चर लैंड होता है और ग्रेजिंग लैंड्स होता है वो किसके द्वारा ओन किया जाता है? वो ओन किया जाता है आपके पंचायत के द्वारा, जो भी वहाँ के ग्राम पंचायत होते हैं उनके द्वारा। और जो लैंड पाँच साल तक उनको छोड़ दिया जाता है उसको हम बोलते हैं कल्चरेबल वेस्ट लैंड। तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Which of the following statement is are incorrect with reference to the land use in India? तो लैंड यूज इन इंडिया के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, ये हमें बताना है। Land pasture and grazing land shows an increased trend due to increase in area under agricultural activities. Second है, agricultural land is generally used for non-agricultural activities purposes when there is a shift to economy from primary to secondary and tertiary sector. Net area sown in India will show an increasing trend when culturable wasteland will be cultivated. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। पहला स्टेटमेंट हमें इनकरेक्ट नजर आ रहा है क्योंकि लैंड पास्चर और grazing land shows an increasing trend due to increase in area under agricultural activities. हम देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज के लिए जो भी एरिया है वो घट रहा है, न कि बढ़ रहा है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट है, agricultural land is generally used for non agricultural purposes when there is a shift in the economy from primary to secondary and tertiary. मैंने इसके पहले वाले क्वेश्चन में भी बताया था कि जैसे हम प्राइमरी से सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर में जाते हैं तो जो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती है वो बढ़ जाती है और लैंड्स का यूज जो होता है वो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए होना स्टार्ट हो जाता है। तो सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट देखिए कि net sown area will show an increasing trend when culturable wasteland will be cultivated. बिल्कुल कल्चरेबल वेस्टलैंड वो वेस्टलैंड होते हैं जिसको हम पाँच साल के लिए लिफ्ट फॉलो छोड़ देते हैं और उसके बाद जब हम उस पर भी खेती करना स्टार्ट कर देते हैं तो उससे क्या हो जाएगा कि जो नेट सोन एरिया होगा जिसको हमने छोड़ के रखा हुआ था वो हमारे इंक्रीज कर जाएगा। तो बिल्कुल ये भी सही है हमारा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा incorrect statement. Area under permanent pasture and grazing lands are owned by village panchayat और the government और only a small portion of this land is used for privately owned. The land owned by the village panchayat comes under the common property resources. तो जो भी लैंड विलेज पंचायत के द्वारा रखा जाता है उसको कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज में लाया जाता है। और दूसरे लैंड पास्चर और ग्रेजिंग लैंड्स के लिए हम बहुत कम लैंड्स का यूज़ करते हैं और जो कि वो डायरेक्टली किसके अंतर्गत आता है, डायरेक्टली आता है सीपीआर के अंदर common property resources of the panchayat. और बहुत कम एरिया ऐसे होते हैं जो इंडिविजुअल के द्वारा ओन किए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। And the fourth number question is consider the following statement with reference to the common property resources. तो कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। These are land resources which are owned privately by an, by an individual or group of special individuals. Second is the land under these resources can be used to obtain fuel, fodder, minor forest produce और rearing livestock. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इन करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो जाता है क्योंकि अभी हमने जस्ट देखा कि कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज के अंत-, किसके अंतर्गत आती है, पंचायत के अंतर्गत, ठीक है, विलेज पंचायत जो होता है उसके अंडर में आती है। और ये जो लैंड होता है इंडिविजुअली ओन नहीं किया जाता है, ना ही किसी स्पेशल पार्टी यूज करता है, क्योंकि जो भी पंचायत के अंदर आती है मतलब वो इसके ऊपर कोई इंडिविजुअल ओनरशिप नहीं है, इसके ऊपर सबका इक्वल हिस्सा है उस विलेज में जितने सारे लोग होंगे उनका, ठीक है। तो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट देखिए तो सेकेंड स्टेटमेंट क्या जाता है कि जो भी कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस होते हैं उन, उसका यूज किसके लिए किया जाता है, फ्यूल्स के लिए, फॉडर के लिए, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए और लाइव स्टॉक को रियर करने में। बिल्कुल सही बात है कि ये इस लैंड का यूज हम किसके लिए करते हैं, fuel, fodder, minor forest produce और लाइव स्टॉक को रियर करने के लिए। तो सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, पहला स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। देख लेते हैं एक बार एक्सप्लेनेशन में कि this resources provide fodder for livestock, livestock and fuel for household along with minor forest produce, जैसे कि फ्रूट्स हो गया, नट्स हो गया, फाइबर हो गया, मेडिसिनल प्लांट्स हो गया। Common property land is of particular relevance for the livelihood of the landless and marginal farmers. तो ये, ये जो होता है ना, मतलब कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज के अंतर्गत जो भी लैंड्स आते हैं उसका एक पर्टिकुलर रिलेवेंस होता है, पर्टिकुलरली ये काफ़ी हेल्पफुल होता है किसके लिए, जो लैंडलेस होते हैं, जो मार्जिनल फार्मर्स होते हैं और वीकर सेक्शन जो होते हैं वो डिपेंड्स होते हैं किसके ऊपर, इस कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज के ऊपर, ठीक है। और बिकॉज कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज जो होता है वो ऐसा लैंड होता है जो ओन किया जाता है स्टेट में, मतलब कि जो भी पंचायत होता है उसके द्वारा ओन किया जाता है, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। And the fifth number question is with reference to the pulse production in India consider the following statement. Pulse production के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है ये हमें बताना है। तो first is black gram can be cultivated as both kharif and rabi crops. Second is green gra-, gram alone accounts for nearly half of the pulse production. And the third is in the last 3 decades, while the production of kharif pulses has increased, the production of rabi pulses has decreased. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। एक, एक चीज़ अभी ध्यान में रखेंगे कि लेंटिल, जो मसूर का दाल होता है ना, उसमें इंडिया का प्रोडक्शन, इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ये आपको ध्यान में रखना है, इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मसूर का दाल यानी लेंटिल प्रोडक्शन में। और आपको तो पता ही है पल्स प्रोडक्शन हमारा इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, लार्जेस्ट कंज्यूमर है, ठीक है, और लार्जेस्ट इम्पोर्टर भी है, ठीक है। पल्स हमारे यहाँ ज़्यादा यूज़ किया जाता है क्योंकि ये काफ़ी अच्छा अल्टरनेटिव रिसोर्स होता है प्रोटीन का। हमारे इंडिया में बहुत सारे लोग होते हैं जो वेजिटेरियन है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चंस को, और क्वेश्चन है हमारा black gram can be cultivated as both kharif and rabi crops. बिल्कुल सही बात है कि ब्लैक ग्राम को राबी और खरीफ क्रॉप्स दोनों के जैसे ही इनको कल्टिवेट किया जा सकता है। सेकंड है green gram alone accounts for nearly half of pulses of production. ये बिल्कुल गलत बात है कि ग्रीन ग्राम जो है वो half of the pulse production को अकाउंट करता है, गलत है, ये अराउंड 8% होता है। And third, in the last 3 decades while the production of kharif pulses has increased, the production of rabi pulses has decreased. ये भी आपका गलत है। तो ऑप्शन नंबर हमारा सिर्फ 1 हो जाएगा राइट आंसर। तो यहाँ पे स्टेटमेंट ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ब्लैक ग्राम को कल्टिवेट किया जाता है as a rabi and kharif crop दोनों के द्वारा। इंडिया में इंपॉर्टेंट पल्स क्रॉप्स जो होते हैं विंटर क्रॉप्स, जिनको हम राबी क्रॉप्स भी कहते हैं, ध्यान में रखेंगे, in winter crops means rabi crop generally, ठीक है। Are chickpea, lentil, lathyrus, field pea, kidney bean. And the however green gram, black gram and cowpea are growth in grown in both spring and rainy season. तो इनमें से green gram, black gram, cowpea, इन सबको ग्रो किया जाता है स्प्रिंग और रेनी सीजन में। And the next is green gram alone accounts for nearly 8% of the pulse production, ना कि half of the production. In the last 3 decades both the production of kharif pulses and the production of rabi pulses have increased. तो मतलब कोई पल्सेस का डिक्रीज नहीं हुआ है प्रोडक्शन में, बल्कि इंक्रीज हुआ है, चाहे वो खरीफ हो चाहे वो राबी क्रॉप्स हो, ठीक है। 6 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 6 नंबर क्वेश्चन है with reference to the cultivation of kharif crops in India in the last 5 years, consider the following statement. तो खरीफ क्रॉप्स के रिगार्डिंग लास्ट 5 ईयर में हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। Area under rice cultivation is the highest. Area under the cultivation of jowar is more than the that of oil seeds. Area of cotton cultivation is more than that of sugar cane. Area under sugar cane cultivation has steadily decrease. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। पहले स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है कि area under rice cultivation is the highest. Area जो है राइस कल्टीवेशन के अंतर्गत वो काफ़ी हाईएस्ट है हमारे इंडिया में, तो बिल्कुल सही बात है। सेकेंड अगर स्टेटमेंट देखें कि area under cultivation of jowar is more than that of oil seeds, नहीं, ये बिल्कुल गलत है। जवार का जो एरिया है कल्टीवेशन का वो ज़्यादा नहीं है ऑयल सीड्स से, तो ये बिल्कुल गलत। जवार आपको पता है एक मिलेट क्रॉप है, ठीक है। और अभी, अ, जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स यूएन के द्वारा 2023 में मनाया गया था, ये आपको पता होना चाहिए। और इंडिया में जो नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स था वो कब था? 2018 में। ये सब आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। और अभी जो जी ट्वेंटी का समिट हुआ था इंडिया में, उसमें भी मिलेट्स को मिलेट्स को काफ़ी प्रमोट किया गया था। और मिलेट्स काफ़ी हेल्पफुल होता है, काफ़ी न्यूट्रिशनल क्रॉप होता है जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। Area under sugar cane cultivation has steadily decrease. Area जो है शुगर केन कल्टीवेशन में हैज स्टेडली डिक्रीज, ये भी बिल्कुल गलत है। स्टेडली जहाँ पे भी रहना तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि स्टेडली कुछ होता नहीं, मतलब जल्दी स्टेडली मतलब क्या होता है, कंटिन्यू डिक्रीज है। तो ऐसे में आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ये थोड़ा हार्श वर्ड हो जाता है, ठीक है, और एग्जाम में इससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो ऑप्शन नंबर हमारा 1 और 3 जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा और ए हो जाएगा हमारा राइट आंसर। देखते हैं अब इसका कल, ये एक्सप्लेनेशन में। तो rice being one of the chief grains of India is the most cultivated crops in the last 5 year. तो राइस जो है वो इंपॉर्टेंट चीफ ग्रेन है इंडिया का। Cotton and sugar cane being one of the major cash crop of India. तो कॉटन और शुगर केन क्या है, वो कैश क्रॉप है। कैश क्रॉप आपको पता है कि मतलब उनमें बहुत ज़्यादा प्रोसेस की ज़रूरत नहीं, प्रोसेशन की प्रोसेस इसका नहीं होता है और इससे हम जल्दी कैश प्राप्त कर लेते हैं। Are produce intensively but due to good profit margin in cotton it is cultivated more. According to the ministry of agriculture, agriculture annual report 2018-19, cotton was cultivated in area 124.29 lakh hectare. तो कॉटन को कल्टिवेट कितने एरिया पे किया गया है? 124.29 lakh hectare, which is more than area under sugar cultivation. तो शुगर कल्टिवेशन से ज़्यादा कॉटन को प्रोड्यूस किया जाता है ज़्यादा एरिया में। Oil seed cultivation is more than jowar cultivation. Area under sugarcane has increased in the last 5 year. तो स्टीडली डिक्रीज नहीं हुआ है, इंक्रीज हुआ है लास्ट 5 ईयर में area under sugarcane cultivation. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। And the next question is जो the given statement is correct. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? Soil erosion and deforestation over a long period may convert an arable land into the waste land. Second statement है, India is the largest land under plain area as compared to mountain and plateau. The net area, the net sown area in India is similar in all the states excluding the north eastern states. बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट अगर हम देखें तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही बात है कि सॉइल इरोजन और डिफॉरेस्टेशन अगर लॉन्ग पीरियड तक चलता रहे तो वो क्या कर सकता है, वो एरेबल लैंड्स को वेस्ट लैंड में कन्वर्ट कर सकता है। बिल्कुल सही बात है।
सेकेंड स्टेटमेंट देखिए कि India has largest land under plain area as compare to the mountain and plateau. बिल्कुल सही बात है कि एरिया जो है इंडिया का प्लेन एरिया ज़्यादा है कंपैरिजन टू ये माउंटेन और हिली और प्लेट्यू रीजन। ये भी बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट अगर हम देखें तो थर्ड स्टेटमेंट है कि net sown area in India is similar in all the states excluding the north eastern state. ये ऐसे ही आपको पता चला कि हमारे इंडिया में जो 28 स्टेट्स है आपको पता है, और 28 स्टेट्स का एरिया बिल्कुल भी सेम नहीं है, एरिया जोग्राफिकल कंडीशन में बिल्कुल सेम नहीं है। जैसे कि आपको नॉर्थ और साउथ इंडिया में अगर आपको देखा जाए तो north India highly fertile region है, जबकि साउथ इंडिया आपको देखने को मिलता है क्या, प्लेट्यू रीजन होता है, तो लेस फर्टाइल रीजन है। तो ये सारी चीज़ों से आपको पता चल रहा है कि नेट सोन एरिया जो है इंडिया के सारे स्टेट्स का बिल्कुल सेम नहीं है। तो सी तो स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा right answer. Both A and B are the correct answer. एक बार एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं। Well, in the long term soil erosion by rivers, winds and waves, human deforestation क्या करता है, एरेबल लैंड्स को बैरन लैंड में कन्वर्ट कर देता है। इंडिया में forty three percent of land area is covered under the plain land and thirty percent of area is covered under the mountain. तो इंडिया में 43% जो लैंड है वो कवर है किसके अंदर, प्लेन्स के अंदर, और 30% जो है वो एरिया है कवर्ड है किसके अंतर्गत, माउंटेन्स के अंतर्गत। ठीक है, total sown area in India is different in all the states except the north eastern state. तो टोटल जो सोन एरिया है सारे स्टेट का वो डिफरेंट है except the north and north eastern states. तो आज के लिए इतना ही रहे, नेक्स्ट क्लास में हम 8 नंबर क्वेश्चन से देखेंगे। Thank you so much, bye.